Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग फेयोल के 14 प्रिंसिपल एक वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे, वो भी बहुत आसान तरीके से, यानी कि इजी वे में। चैनल का नाम ही Easy Way Commerce Classes है ना, तो इजी वे में हम इन 14 प्रिंसिपल को सीखेंगे। तो अगर अभी तक आपको ये मुश्किल लग रहे थे तो बहुत आसान है। साथ के साथ ही गाइज ये भी देखेंगे कि इनसे रिलेटेड एमसीक्यूज कैसे आते हैं जो आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो सबसे पहला जो फेयोल ने प्रिंसिपल दिया था उसका नाम था डिवीजन ऑफ वर्क, यानी कि ये प्रिंसिपल ये कहता है कि कामों को आप छोटे-छोटे पार्ट्स में बांट दो और उसके बाद उसके जो स्पेशलाइज्ड पर्सन होते हैं उनसे कराओ। तो जब वो इस काम को बार-बार करते रहेंगे, करते रहेंगे, एक ही काम को बार-बार करी जा रहे हैं, तो वो स्पेशलाइज हो जाएंगे, ठीक है, और बिजनेस में एफिशिएंसी आएगी। तो ये प्रिंसिपल ये कहता है कि काम को डिवाइड करो और स्पेशलाइज पर्सन से कराओगे तो आपको स्पेशलाइजेशन मिलेगी, एफिशिएंसी आएगी। सेकंड प्रिंसिपल है अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अथॉरिटी का मतलब क्या होता है? किसी को राइट देना, अधिकार देना, और रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब होता है ऑब्लिगेशन, कि ये काम तो हमें करना ही करना है। तो ये प्रिंसिपल ये कहता है कि जब भी आप किसी पर्सन को अथॉरिटी देते हो तो उसके साथ साथ उसको राइट्स भी दो, यानी कि दोनों चीज़ें इक्वल देनी चाहिए। A is equals to R, यानी कि अथॉरिटी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बराबर होनी चाहिए। अगर आपने किसी पर्सन को अधिकार ज़्यादा दे दोगे, यानी कि ये ज़्यादा दे दोगे, तो वो उनका गलत उपयोग करेगा। लेकिन अगर आप किसी पर्सन को रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा दे दोगे और उसको राइट्स कम दोगे तो वो उस काम को कर नहीं पाएगा। जैसे कि अगर मैंने एक बंदे को बोला कि भाई आपको ये सारा प्रोडक्शन करना है और प्रोडक्शन के लिए उसको राइट ही नहीं दिया कि मार्केट से वो सामान ला सके, तो काम नहीं हो पाएगा। तो इसलिए अधिकार यानी कि अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी हमेशा पैरेलल चलती हैं और इक्वल होनी चाहिए। थर्ड प्रिंसिपल है गाइस डिसिप्लिन। सबको पता है, स्कूल में हमेशा सुनते आए हैं डिसिप्लिन बनाओ डिसिप्लिन। यहाँ पर डिसिप्लिन का क्या मतलब है? यही मतलब है, लेकिन किस वे में बोला गया है गाइस? ये बोला गया है कि जो भी मैनेजमेंट है वो जो भी एग्रीमेंट करता है उसको ओबे करे, उसको माने। अगर एक मैनेजमेंट ने, मैनेजर ने अपने एम्प्लॉयज़ के साथ एग्रीमेंट किया था कि भाई मैं आपको प्रॉफिट शेयर करूंगा, तो उसे प्रॉफिट शेयर ज़रूर करना है, यानी कि उसे अपने एग्रीमेंट्स को ओबे करना है। In a same way employees को भी जो भी उन्होंने एग्रीमेंट किया उसको ओबे करना है, उसको मानना है। That is called discipline. Unity of command. Unity of command का सिंपल सा मतलब होता है one man and one boss, यानी कि अगर एक बंदा है मैनेजर तो उसके, और ये है सबॉर्डिनेट, तो सबॉर्डिनेट के ऊपर एक ही बॉस होना चाहिए। अगर आप इसके ऊपर दो चार बॉस रख दोगे बेचारे के ऊपर, तो ये बंदा कंफ्यूज आ जाएगा कि मैं किसका काम करूं, मैं प्रोडक्शन मैनेजर की मानूं, फाइनेंस मैनेजर की मानूं, सेल्स मैनेजर की। इसलिए एक बंदे के ऊपर उसका एक ही बॉस होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए।
ये कौन कहता है? यूनिटी ऑफ कमांड, यानी कि कमांड देने वाला एक बंदा होना चाहिए। उसके बाद है यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। कई बार हमें ये एक जैसे लगते हैं बट अलग है गाइस। इसका मतलब होता है one head and one plan, यानी कि एक दिमाग के अंदर एक ही प्लान होना चाहिए कि हमें किस डायरेक्शन में बढ़ना है। अगर मुझे कोई टारगेट दे कि मुझे सेल भी बढ़ानी है और मुझे परचेजेस भी करनी है, तो मैं कंफ्यूज रहूँगी कि किन पर ज़्यादा फोकस करना है। इसलिए हमारे पास जो हमारा गोल होना चाहिए वो एक ही होना चाहिए। तो वन हेड वन प्लान, ये कौन कहता है? डायरेक्शन, कि हमें डायरेक्शन एक ही तरफ अपने आप को बढ़ाना चाहिए। फिर आता है six principle, subordination of individual interest to general interest. Subordination मतलब छोटा करना, इंडिविजुअल इंटरेस्ट को, अपने इंटरेस्ट को किसके आगे? जनरल इंटरेस्ट, यानी कि हमें अपने बिजनेस गोल्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। अभी अगर कोई बंदा आके मैनेजर को बोले मेरी सैलरी बढ़ा दो, सैलरी बढ़ा दो, और मैनेजर को पता है कि भाई कंपनी की अभी इस समय पर पोजीशन नहीं है सैलरी बढ़ाने की, तो उसे कंपनी के बारे में सोचना चाहिए, ना कि सिर्फ एक एम्प्लॉय के बारे में जो आके कह रहा है सैलरी बढ़ा दो। तो यहाँ पर हमें इंडिविजुअल इंटरेस्ट को कंसिडर ना करते हुए सबके इंटरेस्ट को कंसिडर करना चाहिए। रेम्यूनरेशन ऑफ एम्प्लॉयज़, रेम्यूनरेशन का मतलब आप जानते हो सैलरी, कमीशन वगैरह, तो ये आपको एम्प्लॉयज़ को अच्छी देनी चाहिए। मतलब अच्छी का मतलब ये है जस्ट एंड इक्विटेबल, जो वो काम करे उसके हिसाब से दो कि वो उनको एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग दे सके, वो अपने घर का खर्चा चला सके। आपको बहुत कम सैलरी भी नहीं देनी चाहिए वरना छोड़ के चले जाएंगे। तो हमें remuneration of employees just and equitable देनी चाहिए उनके काम के हिसाब से, आपके कंपिटिटर्स के हिसाब से। इसके अलावा गाइस एट प्रिंसिपल है हमारा सेंट्रलाइजेशन एंड डीसेंट्रलाइजेशन, जो ये कहता है कि बिजनेस में सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है पावर टॉप मैनेजमेंट के पास रखना, कि यानी कि अगर ये टॉप मैनेजमेंट के पास है इनके पास पावर रखना। और डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है पावर को यानी कि अथॉरिटीज़ को स्प्रेड कर देना ऑल ओवर द ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि परचेज का डिसीजन परचेज मैनेजर लेगा, फाइनेंस का डिसीजन फाइनेंस मैनेजर लेगा। तो ये प्रिंसिपल ये कहता है कि जो मेन बिजनेस के बड़े-बड़े एम है, पॉलिसी बनाना हो गया, काम करना, जैसे पॉलिसी बनाना, बिजनेस का सर्वाइवल का ध्यान रखना, बिजनेस का ग्रोथ का ध्यान रखना, वो टॉप मैनेजमेंट अपने हाथ में रखे, लेकिन बाकी सारे जो काम हैं वो उन्हें डिस्पर्स कर देने चाहिए, यानी कि उनके मैनेजर्स को सौंप देने चाहिए। तो बिजनेस में सेंट्रलाइजेशन होनी भी ज़रूरी है और डीसेंट्रलाइजेशन यानी कि मैनेजर्स को काम सौंपना भी ज़रूरी है। अगर आप मैनेजर को काम नहीं सौंपोगे, जैसे फाइनेंस मैनेजर को आप डिसीजन लेने की पावर नहीं दे रहे, तो वो बार बार आएगा टॉप मैनेजमेंट के पास, सर बताओ कितना फाइनेंस दूं, कितना लूं, ठीक है। अगर आप परचेज मैनेजर को नहीं दे रहे तो परचेज मैनेजर बार बार टॉप मैनेजमेंट के पास जाएगा कि सर बताओ कितना परचेज करूं कितना नहीं। तो ये चीज़ें जो होती है आपको डिसेंट्रलाइज कर देनी चाहिए उनको मैनेजर्स, क्योंकि जो प्रैक्टिकली परचेज मैनेजर जो चीज़ फेस कर रहा है तो उसको ज़्यादा नॉलेज है कि कितना परचेज करना है। तो हमें कुछ चीज़ों में डिसेंट्रलाइजेशन लेना चाहिए और कुछ में सेंट्रलाइजेशन। नेक्स्ट प्रिंसिपल है गाइस स्केलर चेन। आप सब जानते हो गाइस स्केलर चेन का मतलब होता है कि हमारे बिजनेस में एक पाथ होता है, ठीक है, अगर यहाँ पे टॉप मैनेजमेंट में बंद है, फिर यहाँ पर है, यहाँ पर है, अगर मुझे अपनी बात किसी को कहनी है तो मैं अपने से ऊपर वाले को बोलेंगे, ये वाला बंदा इसे, ये वाला इसे, यानी कि अथॉरिटी की जो लाइन है उसे हमें फॉलो करना करता है, चेन ऑफ अथॉरिटी की। फिर अगर यहाँ से नीचे कम्युनिकेशन होगा, हम डायरेक्टली बात जनरल वे में नहीं कर सकते, लेकिन अगर हमें इमरजेंसी सिचुएशन में डायरेक्टली बात करनी पड़े सामने तो उसे क्या कहा जाता है, गैंग प्लैंक। ठीक है, क्या कहा जाता है, गैंग प्लैंक कहा जाता है। तो ये होता है गाइस स्केलर चेन कि हमें इसे ओबे करना चाहिए। उसके बाद है guys tenth principle order. Order का मतलब यहाँ पे ऑर्डर ऑर्डर नहीं है, ऑर्डर का मतलब यहाँ पे है कि हर एक चीज़ की अपनी जगह है और वो चीज़ उस जगह पर होनी चाहिए। जैसे कि आपको पता है कि बिजनेस में हर एक सामान की अपनी जगह है और वहाँ होना चाहिए। जैसे आपके स्कूल में कॉपीज़ रखने की जगह है, प्रिंसिपल का अपना एक दफ्तर है और स्टाफ रूम होता है, तो हर एक चीज़ की अपनी जगह है और वो चीज़ें वहाँ होनी चाहिए, अदरवाइज़ हमारा बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो बिजनेस में भी ये कहा जाता है कि ऑर्डर मेंटेन होना चाहिए, यानी कि हर एक चीज़ की अपनी जगह है और वो सामान उस जगह पर होना चाहिए, दैट इज कॉल्ड ऑर्डर. अगर वो सामान उस जगह पर नहीं है तो हम कौन सा प्रिंसिपल वायलेट कर रहे हैं, ऑर्डर। इक्विटी प्रिंसिपल बहुत आसान सा है, सबको पता है। इक्विटी मतलब समानता, यानी कि बिजनेस में समानता होनी चाहिए, किसी भी चीज़ पर भेदभाव नहीं होना चाहिए, चाहे वो रिलीजन के बेस पर, कास्ट के बेस पर, सेक्स के बेस पर, मतलब किसी भी चीज़ पर भेदभाव नहीं होना चाहिए। वैसे भी नहीं होना चाहिए यार, जीवन में हमेशा सबको समान ट्रीट करना चाहिए। ट्वेल्थ प्रिंसिपल है गाइस हमारा stability of personnel. Personnel means होता है हमारे एम्प्लॉयज, राइट। स्टेबिलिटी मतलब उनको हमें इतना समय देना चाहिए बिजनेस में कि वो उस बिजनेस को समझ सके और उस बिजनेस में मतलब उस काम को समझ सके और उस काम को कर सके। हमें बहुत जल्दी से डिसीजन नहीं ले लेना चाहिए कि उनको निकालो, क्योंकि ऐसा करने से बिजनेस की भी कॉस्ट बढ़ जाती है, क्योंकि एम्प्लॉय हायर करने के लिए हमें पूरा प्रोसीजर अपनाना पड़ता है, तो बहुत कॉस्ट बढ़ जाती है। तो यही प्रिंसिपल ये कहता है कि हमें अपने एम्प्लॉयज़ को एक फिक्स टाइम पीरियड तो देना चाहिए सेटल होने के लिए, उससे पहले हमें उन्हें नहीं निकाल देना चाहिए कि भैया तू तो काम नहीं जानता चल निकल, ऐसा नहीं करना। इसके बाद आता है गाइस थर्टीन प्रिंसिपल इनिशिएटिव। बहुत आसान सा प्रिंसिपल है ये। प्रिंसिपल ये कहता है कि हमें अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करना चाहिए कि वो काम करने में इनिशिएट ले, यानी कि पहल, पहलाव नहीं, पहले कदम उठाए। इनिशिएट का मतलब ये होता है ना कि पहले कदम उठाना, तो हमें अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करना चाहिए कि वो काम करने में इनिशिएट ले, खुद आके बोले कि सर हम करेंगे। दैट इज कॉल्ड कौन सा principle, initiative. Esprit de corps. Esprit de corps guys simple सा प्रिंसिपल है जो ये कहता है कि हमें आई को रिप्लेस करना चाहिए किससे, वी से। यानी कि मैनेजर को हमेशा ये नहीं कहना चाहिए ये काम तो मैंने किया, ये काम मैं कर लूँगा, नहीं, हमेशा टीम स्पिरिट होनी चाहिए, ये काम हम कर लेंगे, ये काम हमने मिलकर किया है, तो हमेशा मैं मैं नहीं, हम यूज़ करना चाहिए। ये प्रिंसिपल कौन कहता है, एस्पिरिट डी कॉप्स। तो गाइज ये 14 प्रिंसिपल थे और बहुत आसान थे।
अगर इनमें से कोई सी भी बात कोई नहीं मानता तो उसका मतलब है कि वो प्रिंसिपल उस प्रिंसिपल को वायलेट कर रहे हैं हम लोग, यानी कि उसको नहीं मान रहे हैं। तो अगर कोई भी मैनेजर है जो ये कह रहा है कि मैंने किया मैंने किया, तो यानी कि वो कौन सा प्रिंसिपल वायलेट कर रहा है, esprit de corps. I hope guys आपको समझ आए होंगे, और अगर समझ आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और आप अपने डाउट मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। आईडी है Tabitamassey. Thank you.